सαनातन धर्म के प्रमक तेवहारों में से एक कोजागरी, पूझा माना जाता है। हिंदु पंचांग के नुसार अश्व नमास की पूर्णिमा तिति को कोजागरी पूर्णिमा भी कहते हैं इस दिन मालक्षमी की विधिवत पूजा करने का विधान है ये पर्व उडिसा पश्रम बंगाल असमाधी राज्यों में बड़े ही धूमधाम से मनाय जाता है इस दि भागय और अत्याधुनिक सुख समरद्धी का अशरवात देती हैं नवर्शकर मैं हूं सुक्रदी रोई चैठर जी और बोल्स कई में आप सभी का स्वागत है आए जानते हैं कि इस बार कोजागरी पूजा मुहूर्थ कब है अश्व नमास की पूर्णिमा तिति इस साल 28 28 ओक्टूबर को सुबह 4 बचकर 17 मिनट से शुरू होगी जो कि 29 ओक्टूबर को दोपहर 1 बचकर 53 मिनट पर समाप्त हो रही है वो देयातिथी के हिसाब से कोजागरी पूजा 28 ओक्टूबर शनिवार को पढ़ रही है निशीत काल पूजा मुहूर्थ 28 ओक्टूबर की रा शाम 5 बचकर 41 मिनट से है पौरानिक मानिताओं के अनुसार शर्द पूर्णिमा के दिन ही समुद्र मन्थन के दौरान मालक्षमी प्रकट हुई थी इसी कारण इस दिन को देव मा के जनमोटसव के रूप में मनाते हैं शर्द पूर्णिमा के दिन चंद्रमा सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है और रात को उसकी रौष्णी से अम्रत बरसता है इसी के कारण इस दिन खुले आस्मान के नीचे खीर बना कर रखी जाती है इसके साथ ही मालक्षमी को खीर का भोग लगाने से वह अती प्रसन भी होती है और वो हर कष्ट को हर लेती है कोजागरी लक्षमी पूजा का मुहूर्त जानने के बाद आपको ये बताना भी बेहत जरूरी है कि इस बार शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रग्रहन देर रात एक बचकर छे मिनट पर 28 ओक्टूबर को ही लग रहा है और चंद्रग्रहन का समापन रात दो बचकर 22 मिनट तक रहेगा इसका सूतक काल 28 ओक्टूबर को दो पहर दो बचकर 52 मिनट से लग जाएगा ऐसे में भले ही कोजागरी लक्षमी पूजा का मुहूर्त निशित काल में हो लेकिन चंद्रग्रहन और सूतक काल को ध्यान में रखते हुए आप 28 ओक्टूबर की सुबह ही मालक्ष लक्षमी की पूजा कर उनका आशरवाद प्राप्त कर ले क्योंकि अगले दिन 29 ओक्टूबर तक चंद्रग्रहन का प्रभाव भारत में भी रहेगा तो इस प्रभाव से बचने के लिए बहतर यही होगा कि 28 ओक्टूबर की सुबह ही मालक्षमी की पूजा कर ली जाए फि